Assalamu Aalaikum Friends, मेरा इस YouTube channel The Mahafuzur Homeopathy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज आप लोगों को डॉक्टर रेकवेग की r29 drop के बारे में जानकारी दूंगा और इस ड्रॉप को आप किस किस काम पे इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। तो फ्रेंड्स, पहले हम इस r29 drop के बारे में जान लेते हैं। इस r29 drop थ्रीडून के नाम पर आती है। इस ड्रॉप Vertigo की समस्या के लिए यानी कि चक्कर की समस्या के लिए बहुत ही अच्छी है। इस ड्रॉप का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और आपके शरीर में वीकनेस के कारण आपको चक्कर आती है तो उस कंडीशन के लिए इस r29 drop बहुत ही अच्छी है। चक्कर आने के कारण और आप बेहोश हो जाती है तो उस समस्या को ठीक करने के लिए भी इस r29 drop बहुत ही अच्छी है। उसके साथ साथ जो है शरीर में खून के कमी के कारण, पेट में गैस गैस्ट्रिक के कारण, उसके साथ साथ सर्वाइकल स्पॉन्डाइलिटिस के, के दौरान भी चक्कर की समस्या होती है, तो इस सभी कंडीशन के लिए इस r29 drop बहुत ही अच्छी है। और आपके शरीर के रक्त संचलन बंद हो जाती है और उसके कारण आपको Vertigo की समस्या रहती है तो भी आप इस r29 drop को इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप बैठकर अचानक से उठते हैं और उठने के बाद शरीर में और सर में चक्कर आ जाती है तो इस समस्या को ठीक करने के लिए r29 drop बहुत ही अच्छी है। और आप कहीं घूमने जाते हैं और जाने के लिए बस ट्रेन में जब आप ट्रैवल करते हैं तो उस ट्रैवल के दौरान भी सर में चक्कर आती है, उसके साथ साथ उल्टी यानी कि वोमिटिंग की भी समस्या हो जाती है, यानी कि ट्रैवल सिकनेस की अगर आपको समस्या रहती है तो उस समस्या को भी ठीक करने के लिए इस r29 drop बहुत ही अच्छी है। और लास्ट में जो है अगर आप समुद्र में घूमने जाते हैं और घूमने जाने के कारण अगर आप उस जगह में बीमार पड़ जाती है यानी कि शरीर में वीकनेस आ जाती है और उसके कारण आपको Vertigo की समस्या रहती है तो भी आप इस r29 drop को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम जान लेते हैं इसमें कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन डली हुई है। पहली होम्योपैथिक मेडिसिन है आर्जेंटम नाइट्रिकम और दूसरी है कोकुलस, तीसरी है कोनियम मेक और चौथी है थेडोन। ये सभी के सभी होम्योपैथिक मेडिसिन Vertigo की समस्या के लिए बहुत ही अच्छी है। अब हम जान लेते हैं इस ड्रॉप को आप किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। इस ड्रॉप को आपको दिन में 3 बार, एक बार सुबह, एक बार दोपहर, एक बार रात के टाइम खाना खाने के आधे घंटे पहले 10 बूंद आपको आधे कप पानी में मिलना होगा, मिलाकर पीना होगा। इस तरह से अगर आप इस r29 drop को आप अपनी Vertigo की समस्या के लिए इस्तेमाल करेंगे तो आपकी ये समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। और आपको मेरा इस वीडियो अच्छा लगा तो इसे जरूर लाइक कर दीजिए, नीचे जरूर कमेंट कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली मेम्बर के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you.